Okra, ladies finger और भिंडी एक ही सब्जी के नाम है। और मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि ये फल नहीं है बल्कि सब्जी है, ओके, वेजिटेबल है। और इसके अंदर हमें अच्छा खासा विटामिन ए मिल जाता है, ढेर सारा विटामिन सी मिलता है, साथ में विटामिन के होता है और कुछ फोलेट्स होता है इसके अंदर। और इसके अंदर मैग्नीशियम भी अच्छा मिल जाता है, पोटेशियम भी अच्छा मिल जाता है। अगर हम कैलोरी की बात करें तो अगर हम 100 ग्राम अगर भिंडी लेते हैं तो उसके अंदर हमें लगभग 33 ग्राम के आसपास हमें कैलोरी मिलती है, मतलब बहुत ही लो कैलोरी है। और अगर हम प्रोटीन की बात करें तो लगभग 2 ग्राम के आसपास हमें इसके अंदर प्रोटीन मिलता है। अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो लगभग 7 ग्राम के आसपास हमें इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट मिलता है। अगर हम फाइबर की बात करें तो लगभग 3.5 ग्राम के आसपास हमें इसके अंदर फाइबर मिलता है। थोड़ा बहुत शुगर भी होता है इसके अंदर, 1.5 ग्राम के आसपास इसके अंदर हमें शुगर मिलता है। अगर हम विटामिन और मिनरल्स के अगर डेली रिक्वायरमेंट की बात करें तो इसके अंदर जो विटामिन सी होता है लगभग हमारा 23% ये कवर कर सकता है। मतलब हमारा जो डेली रिक्वायरमेंट होता है विटामिन सी का वो लगभग 23% हम 100 ग्राम भिंडी से ले सकते हैं। अगर हम विटामिन ए की बात करें तो लगभग 14% तक जा सकता है। अगर हम विटामिन के की बात करें तो लगभग 45 से लेकर 50% तक हमारा ये रिक्वायरमेंट कंप्लीट कर सकता है। तो इतना ढेर सारा विटामिन के और विटामिन सी इसके अंदर मिल जाता है और साथ में कुछ फोलेट होते हैं, लगभग 14% तक ये हमारा फोलेट्स कवर कर सकती है। और साथ में इसके अंदर मैग्नीशियम है और पोटेशियम है। मैग्नीशियम लगभग 14% के आसपास जाता है और पोटेशियम जो है लगभग 8% के आसपास जाता है। अगर हम मोटा-मोटा बात करें तो ये एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इंफ्लेमेटरी है, एंटी कैंसर है, एंटी डायबिटिक है, क्योंकि इसके अंदर हमें अच्छा खासा डाइटरी फाइबर मिल जाता है और ये कहीं ना कहीं हमारे डाइजेशन को इंप्रूव करता है, हमारे शरीर के अंदर का जो शुगर है इसको लो करता है, मतलब इसका जो एब्सॉर्प्शन इसको स्लो कर देता है। तो ये हमें ब्लड शुगर को मेंटेन करने में या स्टेबलाइज करने में या कम करने में मदद करता है। और इसके अंदर हमें अच्छा खासा पोटेशियम मिल जाता है, तो हाई डाइटरी फाइबर और साथ में एंटीऑक्सीडेंट और पोटेशियम, जब ये तीनों साथ में मिल जाते हैं तो हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल को ये कम कर सकता है। इवन हमारा जो ब्लड प्रेशर है इसको ये लोअरिंग करता है, मतलब कम करता है, और इनडायरेक्टली हमारा जो हार्ट हेल्थ है इसको इंप्रूव करता है। मैंने पहले भी कहा है कि इसके अंदर हमें अच्छा खासा विटामिन के मिल जाता है और साथ में फोलेट्स होते हैं और ये कहीं ना कहीं हमारे बोन हेल्थ के लिए बहुत हेल्पफुल होते हैं। खास करके हमारे जो बोन होते हैं इसको ये स्ट्रेंथ देता है और डेंसिटी मेंटेन रखने में मदद करता है, मतलब फ्रैक्चर होने से हमें बचाता है। ऑस्टियोपोरोसिस मतलब जिसके अंदर हमारा जो बोन होता है इसके अंदर पोरस हो जाता है, मतलब छोटे छोटे होल्स हो जाते हैं या खोखला हो जाता है, उससे हमें ये बचाता है। ये जो भिंडी है एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी कैंसर है, एंटी डायबिटिक है और एंटी इंफ्लेमेटरी भी है। तो इसी कारण कहीं ना कहीं हमारे स्किन के लिए भी बहुत बढ़िया है। हमारे शरीर के अंदर का जो फ्री रेडिकल डैमेज होता है इसको ये कम करती है और हमें बुढ़ापे से बचाती है, हमारे स्किन को ग्लो रखती है, फ्रेश रखती है। तो अगर मोटा मोटा देखा जाए तो भिंडी बहुत ही बढ़िया अच्छी सब्जी है जो हम रेगुलर बेसिस पे खा सकते हैं। अगर हम बैलेंस डाइट में अगर इसे लेते हैं तो डेफिनेटली हमें हेल्प ही हेल्प करती है। लेकिन जाने अनजाने में कई बार हम इसे गलत चीज़ों के साथ खा लेते हैं, गलत कॉम्बिनेशन में खा लेते हैं। अगर आज पर आयुर्वेदा देखा जाए तो कुछ चीज़ें ऐसी है जिनके साथ इसे हो सके तो नहीं खाना है। अगर हम खाते तो शायद हो सकता है कि हमारे स्किन प्रॉब्लम बढ़ सकते हैं, स्किन एलर्जी बढ़ सकता है, चेहरे पे सफ़ेद दाग आ सकते हैं या किडनी स्टोन फॉर्म हो सकता है, क्योंकि भिंडी का टेंडेंसी है कि ऑक्सलेट करना, ऑक्सलेट बनाती है। अगर हम इसे किसी कैल्शियम इंटेक के साथ अगर खा लेते हैं तो ये शायद हो सकता है कि हमारी किडनी के अंदर किडनी स्टोन फॉर्म कर सकती है। खास करके इसको मिल्क के साथ और रागी के साथ ना खाए ना पिए, क्योंकि रागी और मिल्क के अंदर हमें अच्छा खासा कैल्शियम मिल जाता है और ये ऑक्सलेट करती है, तो कैल्शियम ऑक्सलेट होने के कारण शायद हो सकता है आपकी किडनी के अंदर स्टोन बन सकते हैं। इवन ये जो भिंडी है इसको रेड मीट के साथ मतलब मटन के साथ या चाय के साथ ना खाए ना पिए, क्योंकि मटन और चाय के अंदर हमें अच्छा खासा प्रोटीन मिल जाता है और ये प्रोटीन को बाइंड करती है और बाइंड होने के कारण हमारा जो फूड एब्सॉर्प्शन इसको ये कमजोर कर देती है, प्रोटीन एब्सॉर्प्शन को लो कर देती है और साथ में हमारा जो कफ दोष है या वात दोष है इसको ये बढ़ा सकती है, स्किन प्रॉब्लम को ये बढ़ा सकती है। खास करके चेहरे पे जो सफ़ेद दाग आते हैं ना ये बढ़ सकते हैं या स्किन एलर्जी बढ़ सकती है, स्किन प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो हो सके तो इसे इन चीज़ों के साथ ना खाए। इवन इसको मूली के साथ ना खाए, करेले के साथ ना खाए, क्योंकि करेले की तासीर ठंडी होती है और भिंडी की तासीर भी ठंडी होती है। जब दो ठंडी चीज़ें हमारे शरीर के अंदर जाएगी तो हमारे शरीर के अंदर का जो कफ दोष है इसको बढ़ावा मिल सकता है, मतलब बढ़ सकता है, वात दोष बढ़ सकता है। तो जब भी विंटर का सीजन है या बारिश का सीजन है तो हो सके तो इसे ठंडी चीज़ों के साथ नहीं खाना है, गर्म चीज़ों के साथ खाना है। मतलब आप अगर इसके अंदर अगर मिरालो पाउडर डालते हैं, मतलब ब्लैक पेपर डाल के अगर लेते हैं या कोई भी गर्म चीज़ अगर डाल के इसे बनाते हैं तो ये आपकी तासीर को बढ़ा सकता है, ये ठंडी तासीर को मार सकता है। अगर एंड ऑफ द वीडियो अगर हम कंक्लूजन निकालते हैं तो भिंडी बहुत ही बढ़िया सब्जी है जो आसानी से मार्केट में मिल जाती है। ये एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इंफ्लेमेटरी है, एंटी कैंसर है, एंटी डायबिटिक है। इसके अंदर हमें अच्छा खासा फाइबर मिल जाता है। ये हमारा कॉन्स्टिपेशन को ठीक कर सकती है। और अगर आपकी तासीर अगर ठंडी है तो हो सके तो इसे ना खाएं, लेकिन अगर आपकी तासीर गर्म है शरीर की तो आप इसे खा सकते हैं। और ये हमें ढेर सारा बेनिफिट देते हैं, हमारा ब्लड प्रेशर को ये कम करती है, कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकती है, इवन वेट लॉस के लिए भी बहुत बढ़िया है। अगर आपके शरीर की तासीर अगर गर्म है तो आप वेट लॉस के लिए भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है। और मैं आशा करता हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। बहुत जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। So eat healthy, be healthy.